नागरिक्ता कानून के खिलाफ देश के कुछ संगठन विरोध कर रहे हैं और कॉंग्रेस के नेता भी इस विरोध में बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं क्योंकि ये विरोध मोदी सरकार के खिलाफ है इस विरोध के जड़िये कॉंग्रेस पार्टी अपनी राजनितिक जमीन तलाशने में जुटी है और मोदी के विरोध में कॉंग्रेस के नेता ऐसे बयान देते हैं जिसे देश की छवी खराब हो सकती है मोधी सरकार के विरोध के नाम पे कॉंग्रेस के नेता कभी सेना पर सवाल उठा देते हैं तो कभी पुलिस को भरस्ट कह देते हैं दरसल कॉंग्रेस के सेनियर लीडर संदीप दिक्षित ने पुलिस को लेकर विबादित बयान दिया उन्होंने कहा कि हमारी आधा से ज्यादा पुलिस भरस्ट है जिसके बाद बवाल हो गया और जब सवाल खरे हुए तो उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि मैंने यह कहा कि ज्यादा तर पुलिस करप्ट है यह नहीं कि सभी पुलिस वाले भरस्ट है इसके अलावा संदीप दिख्षित ने कहा कि राजनेता जनता के प्रती जवाब दे हैं इसी तरह से जन सेबक भी आम लोगों के प्रती जवाब दे हैं संदीप के इस बयान पर बीजेपी ने उनसे माफी की मांग की लेकिन संदीप ने माफी मांगने से इंकार कर दिया बहराल ये कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी कॉंग्रेस के कई नेता सेना पर भी सवाल उठा चुके हैं अब तो जनता को ही तै करना है कि ऐसी पार्टी के साथ क्या करना है जो वोट बैंक की राजनिती में सेना और पुलिस को ही शक की निगाह से देखते हैं और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं